हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे स्प्रिंग रोल्स। घर पर ही इजी तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हो और सीट बनाना भी बताऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं।
शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि आपको ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।
तो पहले हम बना लेंगे स्टफिंग। इसके लिए मैंने ले ली है पत्ता गोभी, कैबेज। इसको हमें लंबा लंबा कट कर लेना है, लेकिन बारीक कट करना है। और इसमें मैं और वेजिटेबल्स हैं उनको भी कट कर लूँगी, कैप्सिकम, कैरेट। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो। ऑयल गर्म हो चुका है। हाफ टी स्पून डाल देंगे हम जिंजर गार्लिक पेस्ट। कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे, फ्लेम स्लो कर देंगे। एक बड़ा ऑनियन डाल देंगे। इसको भी मैंने लंबा लंबा कट किया है, ज़्यादा नहीं भूनना है। एक हरी मिर्च बारीक कट की हुई। और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने वेजिटेबल्स कट की थी ना वो। तो मैं ये कैबेज डाल रही हूँ, कैप्सिकम डाल रही हूँ और कैरेट डाल रही हूँ। अब हम इनको अच्छे से मिला लेंगे। ये जो वेजिटेबल्स हैं ना, ये हमें ज़्यादा कुक नहीं करनी है क्योंकि इनमें थोड़ा क्रंचीपन रहना चाहिए। वन टेबल स्पून डाल दिया है मैंने शेजवान चटनी। अगर आपके पास शेजवान चटनी नहीं है तो इसकी जगह पर लहसुन चटनी भी डाल सकते हो। स्वाद के अनुसार डाल देंगे हम इसमें नमक, वन टेबल स्पून सोया सॉस। अच्छे से मिला लेंगे, फ्लेम हाई कर देंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून मैगी मसाला। अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपके पास मैगी मसाला नहीं है तो आप पास्ता मसाला भी डाल सकते हो इसमें। और ये मैंने लिए हैं नूडल्स, इनको डाल दूँगी। ये नूडल्स मैंने पहले बॉईल कर लिए थे। पानी में ऑयल डालना है, थोड़ा सा नमक डालना है और ये नूडल्स हमें बॉईल कर लेने हैं। अब मैं इसमें डालूँगी half tea spoon black pepper. अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप बिना नूडल्स के बना रहे हो तो खाली वेजिटेबल्स के साथ भी बना सकते हो। अब डाल देंगे हम हरा धनिया और फ्लेम हम इसकी ऑफ कर देंगे। तो ये हमारे स्टफिंग बन के हो गई है तैयार। अब हम जो शीट बनाएँगे उसके लिए बैटर बना लेते हैं। तो ये मैंने लिया है एक कप मैदा और टू टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं इसमें कॉर्नफ्लोर।
टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे हम इसमें नमक, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। अब हमें हमें इसका पतला सा घोल तैयार कर लेना है। तो एक साथ पानी नहीं डालना है, धीरे धीरे करके पानी डालना है। अगर आपने एक साथ पानी डाल दिया तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो इस तरह से धीरे धीरे करके पानी डालते हुए इसका हमें पतला सा बैटर तैयार करना है। तो ये देखिए मैंने इसका बैटर है वो तैयार कर लिया है। थोड़ी देर फेंटेंगे एक से दो मिनट, जिससे कि हमारी सीट है वो अच्छे से बनकर तैयार हो। कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ, इस तरह की होनी चाहिए। अगर वैसे समझ में नहीं आए तो ये देखिए हमने ये स्पून उल्टा किया और इसमें थोड़ी सी थिकनेस आ रही है, मतलब इस पर जम रही है चम्मच पर। तो ऐसी कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए होगी। अब हम एक पैन ले लेंगे और इसमें हम ये थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इस तरह से हम टिश्यू पेपर से रफ कर देंगे। आप चाहो तो कोई कपड़े से भी कर सकते हो। ऑयल हमें नहीं छोड़ना है, पूरा ऑयल है वो पोंछ लेना है। इससे क्या होगा, जब आप सीट बनाओगे ना तो आपकी सीट है वो इसमें चिपकेगी नहीं। फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो कर देनी है, ज़्यादा हाई नहीं रखनी है। अब हम इसमें से थोड़ा सा बैटर डालेंगे और इस तरह से हम पेन को पकड़कर चारों ओर घुमाएंगे और पतली सी लेयर रखेंगे, जो एक्स्ट्रा है उसको हम इस तरह से निकाल लेंगे। और हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस ऊपर से आपको ड्राई दिखने लगे तभी हमें ये सीट हटा लेनी है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल ड्राई हो चुकी है और इस तरह से हाथों से ही आसानी से हट जाएगी। तो इसी तरह से मैं सारी सीट है वो बनाकर तैयार कर लूँगी। एक और दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से पकड़ोगे ना इजीली हाथ में आ जाएगी ये। बस इसमें आपको बैटर की कंसिस्टेंसी है वो याद रखनी है। और एक के ऊपर रखते जाओगे तो इस तरह से पहले आपको थोड़ा सा एक सीट पर मैदा लगा लेना है सूखे वाला, फिर इसके ऊपर आपको दूसरी सीट रख देनी है। तो इसी तरह से बनाते जाइएगा और सूखा मैदा लगा के उसके ऊपर सीट रखते जाइएगा। तो इसी तरह से मैं सारी सीट है वो तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारी सीट है वो तैयार कर ली है। एक बार आपको मैं हाथ में लेके दिखा देती हूँ कितनी पतली है। ये देखिए अंदर से उंगलियां भी चमक रही हैं, इतनी पतली हमारी ये सीट बनकर तैयार हुई है। अब हम एक सीट उठाएंगे और जो एक्स्ट्रा मैदा है उसको हटा देंगे और इस तरह से हम एक प्लेट में रख लेंगे। और अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे।
तो इस तरह से अच्छे से भरनी है स्टफिंग। तो देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी बढ़िया हमारी ये सीट बनकर तैयार हुई है। तो इसी तरह से आप भी सीट घर पर ही तैयार कर सकते हो। कुछ बातें हैं उनका आपको ध्यान रख ध्यान रखना है। तो अब ये देखिए जो बैटर था ना उसमें से बच गया था, तो वही बैटर मैं इसके चारों ओर लगा रही हूँ। इससे क्या होगा, ये खुलेगा नहीं जब हम इसको फ्राई करेंगे। तो चारों ओर को इस तरह से लगा लेंगे, एक कोना उठाएँगे, इसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे और दूसरा कोना उठाएँगे, उसको भी हम इस तरह से लगा देंगे। थोड़ा सा इसमें थाली में फैल गया था ये, तो इस वजह से ये चिपक गया है। और इस तरह से अब हम इसको रोल करते हुए लाएंगे। बिल्कुल टफ नहीं है, बहुत ही इजी तरीके से ये रोल्स बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा हल्का सा दबा दीजिएगा जिससे कि अच्छे से ये चिपक जाए और ये खुले नहीं। तो इसी तरह से मैं सारे रोल्स हैं उनको बनाकर तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारे रोल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। ये ऑयल ले लिया है, ऑयल को गर्म होने देंगे और अच्छा खासा गर्म होना चाहिए ऑयल। तो मैं थोड़ा सा इसमें डाल के देख लूँगी। तो ये देखिए डालते ही तुरंत ऊपर आ रहा है, इसका मतलब हमारा ऑयल है वो ठीक ठाक गर्म है। तो इसमें अब एक एक करके ये रोल्स डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इनको पकाना है। अभी हमें इसमें बिल्कुल भी चम्मच वम्मच नहीं चलानी है, इस तरह से पकड़ोगे और कढ़ाई को इस तरह से हिला देना है। हाई फ्लेम पर ही पकाना है और जब ये एक साइड से पक जाएंगे तब हमें इनको पलट लेना है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये हमारे रोल्स हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी। तो इसी तरह से सारे रोल्स हैं वो तैयार कर लिए हैं। देख सकते हो कितने बढ़िया हमारे ये रोल्स बनकर तैयार हुए हैं। एक्स्ट्रा ऑयल है उसको मैं टिश्यू पेपर से पोंछ लूँगी। आप चाहो तो ऐसे ही खा सकते हो सॉस के साथ, या फिर इसको कट कर सकते हो, जैसे कि मैं कट कर रही हूँ, लंबाई में थोड़ा कट कर रही हूँ। तो इस तरह से आप भी, थोड़ा गर्म है ये, तो ये देखिए इस तरह से आपको भी कट कर लेना है। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे चाट मसाला, सॉस, और चाहो तो आप थोड़ा बहुत हरा धनिया भी डाल सकते हो। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप बनाओगे ना तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी, बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर हमारे spring roll आपको पसंद आए हों तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।